So I guess it's been a long long time. तो चलो फिर शुरुआत से शुरू करते हैं। पिछले साल फिफ्थ ऑफ मार्च 2023 मैंने अपना Neet pg अटेम्प्ट दिया during my internship period, without any preparation था ऑब्वियसली। मैंने बस इसके वजह से दिया था कि मैं देखना चाहता था कि मैं अपने फाइनल ईयर की जो प्रिपरेशन करके आया हूँ, इंटर्नशिप में मैंने जो चीज़ें सीखी है उसके बलबूते पे मेरी नॉलेज किस लेवल पे है, मैं उस कंपटीशन में कहाँ स्टैंड करता हूँ। तो जब रिजल्ट्स आए, my rank was about sixty thousand and I was okay with that. Then मैं इंटर्नशिप कंप्लीट करके अपने घर गया एंड वहाँ से स्टार्ट हुई my journey of cracking the NEET PG exam. Now it's almost one and half years जब नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन ने फाइनली एलेवेंथ ऑफ अगस्त को Neet pg 2024 को कंडक्ट किया। मेरा सेंटर मिला मुझे पुणे। मैंने चार प्रेफरेंस डाले थे, लास्ट पुणे था और मुझे वही मिला। बट एक बात है, एनबीई वालों ने बोला था कि हम दो शिफ्ट में पेपर इसलिए कर रहे हैं ताकि बच्चों को, एस्पिरेंट्स को अपने घर के पास का सेंटर मिल सके। बट मेरे घर से सबसे फास्ट तो नागपुर है जो सेवेंटी किलोमीटर्स की दूरी पे है एंड पुणे ऑलमोस्ट पड़ता है सात सौ किलोमीटर। तो पता नहीं इन्होंने ज़ीरो नहीं देखा है या अक्कड़ बक्कड़ करी है। बट एक और इंटरेस्टिंग बात, मेरे सेंटर पे एक लड़का था जो राजस्थान से आया था। उसका कहना था कि उसने पुणे डाला भी नहीं था सेंटर में, फिर भी उसको पुणे अलॉट किया गया। तो इस साल की जो Neet pg थी वो मोस्ट ऑफ द एस्पिरेंट्स को हमेशा के लिए याद रहेगी। It's a memorable NEET. तो ये हुई स्टार्ट से लेके एंड तक की बात। बट इस बीच मैंने दो और एग्जाम्स दिए, INICET November 2023 and INI May 2024। जब नवंबर में एग्ज़ाम देने गया तब मेरी ऑलमोस्ट एक रिवीजन खत्म हो चुकी थी एंड I was like कि चलो देखते हैं कितना इंप्रूवमेंट हुआ है, सिक्सटी थाउजेंड से अभी कितना आएगा। So my rank was ten thousand, अच्छा इंप्रूवमेंट था, आई वॉज हैप्पी। तो उसके बाद रिविजन्स करते रहा, टेस्ट देते रहा एंड then मई 2024 में जब आई एन आई दिया तब मेरी ऑलमोस्ट चार रिवीजन खत्म हो चुकी थी and I was pretty confident कि यार मेरा अच्छा एग्जाम जाना चाहिए। But when I came out of the examination centre I wasn't feeling well. वो एक फीलिंग आती है कि तुमने एक अच्छा एग्जाम दे के आए हो। मुझे ऐसा लग रहा था मैंने कहीं ना कहीं गड़बड़ करी and it turned out to be true. My result, my rank was three seven eight three. तो जो गड़बड़ करी वो आगे वाले वीडियो से बताऊंगा, क्योंकि डेढ़ साल से मैंने लॉन्ग फॉर्म वीडियो फॉर्मेट में कोई भी वीडियोस नहीं बनाया, कोई भी कंटेंट नहीं बनाया, तो शेयर करने के लिए, बताने के लिए बहुत कुछ चीज़ है, तो stay tuned. बट अभी आते हैं नीट के ऊपर। तब नीट ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को होने वाली थी, बारह घंटे पहले कैंसिल हुई। देन तब सोचा कि I should give one more revision cycle, I will emphasize on solving more questions, क्योंकि वो एक मेरा रह गया था कि मैंने सब्जेक्ट टेस्ट नहीं किए थे, सब्जेक्ट टेस्ट रह गए थे और मुझे मैरो में वो पूरा ग्रीन ग्रीन दिखना चाहिए था, तभी मेरा एक फोमो वो दूर होता। देन एलेवेंथ ऑफ अगस्त को एग्जाम हुई, अच्छे से एग्जाम दिया। जब एग्जामिनेशन सेंटर से पेपर दे के बाहर आया तो लग रहा था कि आई गेव माई बेस्ट, मैंने कोई ज़्यादा सिली मिस्टेक्स नहीं करी है, जो नहीं आता था उनको छोड़ के आया हूँ, बस ताकि घर पे आके ये ना लगे मुझे कि यार ये चीज़ नहीं करनी चाहिए थी, ये चीज़ से मेरा रैंक पीछे हो गया।
तो उसके बाद रिजल्ट्स का वेट कर रहा था। ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त को रिजल्ट आए। I was expecting a rank under thousand, मैंने रिकॉल्स भी देखे थे उसके हिसाब से। But when I check the results, मैंने अपना जो भी आईडी था, रोल नंबर था, वो अच्छे से डाला, बार बार चेक किया कि यही rank है कि नहीं, and my rank turn out to be all India rank six nine five. So it was a sense of relief to me as well as for my parents. But results आने के बाद I was partly happy, partly not so happy, क्योंकि मुझे ये चाहिए था कि जो मेरा लिमिटेड सर्कल है, जो मेरे दोस्त हैं, उनका भी निकले, बट कुछ दोस्तों का रह गया। सो, वो एक हंड्रेड परसेंट जो लेवल रहता है सेलिब्रेशन का या खुशी का, तो वो मैच नहीं कर पाया। But I know they will definitely crack the exam in the next attempt. So ये बस एक अपडेट वीडियो था कि मैं इतने टाइम से कहाँ गायब था, मेरी एग्जाम्स कैसे गई, मेरे रैंक्स कैसे आए, and how I progress throughout the journey. So बताने के लिए बहुत कुछ है, stay tuned करना। See you soon guys, bye.